जय गुरुदेव परमपुझे स्वामी जी महराज का सन 1985 का नए भर्ष का संदेश नव भर्ष के प्रथम दिन आश्रम पर उपस्थित प्रेमियों को परमपुझे स्वामी जी महराज ने सस्थंग सुनाया गुरु का ध्यान कर प्यारे बिना इसके नहीं छुटना यह प्रात्ना स्वेम प्रेमियों से करवाने के पश्चाज स्वामी जी ने कहा कि आज साल का पहला दिन है और सन 1985 सुरू हो रहा है संसारी लोगों के लिए यह साल अच्छा नहीं है जो धर्म में और इश्वर में आस्था रखते हैं उन सब में वड़ी द्रड़ता मजबूती और साहस आएगा उन लोगों के लिए विचारों का प्रारम भी अच्छा दिन शुरू हो रहा है दुनियादार जो इश्वर में महात्माओं में धर्म गरंथों में फकीरों में यकीन और विश्वास नहीं करते उनके लिए परेशानी खड़ी हो गई ये सब लोग उस तरफ अपने इरादे और भाव बनाएंगे जिधर लोग इश्वर में विश्वास और खुदा में यकीन करते हैं स्वामी जी ने कहा तो अच्छा हुआ आज सन 85 के प्रारंब में आप लोग यहां आकर अचानक पधार गए मैं इन दिनों बहर कहीं नहीं गया मैं यहीं हूँ जब से भंडारा हुआ है तब से मैं आश्रम में पढ़ा हूँ आप लोगों को ये विचार करना चाहिए कि आश्रम पर है और कहीं गए नहीं तो कोई बात तो जरूर है हर वक्त आदमी अगर सोचता रहे तो बहुत कुछ उसको सोचने में मिल जाता है वह समझने लगता है और समझ कर कहने लगता है पर आप विचार छोड़ दो और इतना भी नहीं सोचो कि आश्रम पर क्यों रहे गए बाहर क्यों नहीं गए तो ठीक नहीं इसलिए मैं यहीं पर था और मुझे कहने की कोई जरूरत भी नहीं मैं तो बहुत कुछ कह चुका था अब तो जिसका जो काम था अपना अपना करो मास्टर पढ़ाता है साल भर खुब मैनत करता है और बच्चे से कराता है लेकिन जब इमतिहान का समय आएगा तो वह दूसरे के हवाले कर देगा खुद इमतिहान नहीं लेता वह देखना चाता है कि बच्चे में कितनी काबीलियत है वह पास हो सकता है कि नहीं ऐसे ही महात्मा है जब उतार देते हैं तो देखते हैं कि आप कुछ कर सकते हो कह सकते हो कि नहीं कह सकते हो लोगों को विश्वास दिला सकते हो कि नहीं दिला सकते हो कहीं खड़े हो सकते हो कि नहीं हो सकते हो तो ये सब चीज है फिर उसके सबके अलग-अलग दरजे हैं इतना अभी जाना है इतना कल जाना इतना फिर जाना महत्माओं के यहां तो भंडार है और हमको कभी ऐसा समझना नहीं चाहिए कि हम सबको समझ गए या हम सब कुछ पा गए ऐसा समझना चाहिए कि हमने अभी कुछ नहीं पाया और ने हमने कुछ समझा जब यह समझ लोगे कि हम समझ गए और सब कुछ पा गए तो उससे बड़ा नादान दूसरा कोई हो भी नहीं सकता महात्माओं के यहां अंतिम सांस तक लोग रगड़ते रहते हैं उनके दर्बार में पड़े रहते हैं और उस धूल को फांकते रहते हैं फिर भी कहते हैं कि हम कुछ नहीं तब कुछ मिलता है बहुत अच्छा हुआ कि दर्शन हो गए आप आज साल के पहले दिन सुमिरन भी करें ध्यान भी करें और आज से संकल्प करें कि और लोगों को भी भगवान के प्रती विवश किया जाएगा लोगों में विश्वास कराया जाएगा एक शक्ती विवश करने में और दूसरी शक्ती निराश करने में यही दयाल और काल की धार होती है कर्मानुसार मनुष्य निराश हो जाता है और कर्म जला कर वही मनुश्य इश्वर के प्रती विश्वास पात्र बन जाता है एक शक्ति कर्म को धोती है और दूसरी शक्ति कर्म में फसाती है और रुलाती है धीरस तुड़ा कर बेसहारा कर देती है परमात्माने यह नियम अनादी काल से ही रखा है कि महत्मा भी रहेंगे और तुम भी रहो तुम उनको देखो वे तुमको देखें और ऐसी आजादी चाहिए कि फिर विश्वास फल दायक हो अपना अपना विश्वास मनुष्य का अधिकार है सफलता देने वाली यह चीज बड़ी सहज गोपनिय और बोध की है जो महत्माओं से ही मिलेगी और कहीं मिलेगी नहीं जै गुरुदेव